नमस्कार में उप्रिया आपका स्वागत है बिहारी न्यूज में चलि जानते हैं देश विदेश की 11 प्रमु खबरों को इस बार समय पर ही आएगा मौनसून, COVID-19 के माहौल के बीच भले ही आमनागरिक अस्त व्यस्त नजर आ रहे हैं बगर परियावरन खुल कर सांस ले रहा है और यही कारण है कि इस बार का मौनसून समय पर पहुँचने वाला है इतना ही ने मौसम विभाग के रिपोर्ट के अनुसार पिछले 48 घंटे में महरास्ट के कुछ हिस्से में बारिश होने का पुर्वान मान जताये गया था वहीं मौसम विभागने सब्ता के अंत में जारखन बिहार में भी मौनसून के शिरू होने की बात कही है वहीं बीते दिन मौनसून की वज़े से मध्य, महराश्टर, मधा, ठवारा, करनाटक, रायल, सीमा, अंध्रप्रदेश होते हुए ओडिसा और छातिसगर की तरफ दक्षिनी हिस्से में पादल छागे है भारत में शुरू हुआ वंदे भारत का तीसरा चरण हो गई है जिसके परिनाम स्वरूप जहां पहले और दूसरे चरण में एक लाग पैसट हजार से अधिक भारतिय स्वदेशी लॉट कराये थे वहीं दूसरी तरफ तीसरे चरण की शुरूआत करते वे भारत सरकार पहले यूरोप और अमेरिका क्यानडा में फसे भारतियों को वापस अपने देश लाने की तयारी कर रही है जिसके तहर विदेश मंत्राले के प्रवक्ता अनुराग श्रिवास्तव ने साफतोर पर कहा है कि तीसरा चरण दो जुलाई तक चरेगा इस दौरान 432 उरानों में 43 देशों से भारतियों को वापस लाने की बात कही गई है पटरी पर दोड़ती दिखी डबल कंटेनर ट्रेन कोबर 19 के माहौल के बीच भारतिय रेलवे ने बीते दिन बड़ी सफलता हासल की है जिसके तहर पस्चिमी रेलवे के छेतर में ओवरहेड एक्विप्मेंट को चालू किया है चालू की गई इस ओवरहेड एक्विप्मेंट की उचाई 7.57 मीटर है जिसकी जानकारी रेलमंत्री पियुष कोईल की तरफ से ट्वीट करके जारी की गई है महीं भारतिय रेलवे की इस उपलब्धी के बारे में उन्होंने बताया है कि एक वीडियो भी शेयर किया है साथ ही उन्होंने कहा है कि रेलवे ने पहली बार ओवरहेड एक्विप्मेंट को स्टेशन के बीच डबल स्ट्रक कंटेनर ट्रेन का सफलता पूरवक परिचालन कर नया मांदन विक्सित कर गया है वहीं दूसरी तरफ भारतीय रेल के मताबिक इस उपलब्धी से ग्रीन इंडिया के महत्वाकांशी मिशन को भी बढ़ावा मिला है डबल ट्रक कंटेनर ट्रेन का परिचालन गुजरात में 10 जून को किया गया है व्यापारी विजय मालिया को लेकर भारत में ब्रिटेन सरकार को भी सचेत कर दिया है जिसके तहट भारत सरकार ने ब्रिटेन सरकार से आगाह किया है कि मालिया के शरण के अनुरोध पर विचार नहीं किया जाए नई दिली की तरफ से कहा गया है कि देश में मालिया के कारण बहुत ज्यादा परिशानी उत्पन हुई है लेकिन अगर वह शरन देने का अनुरोध करता है तो उसे स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए विदेश मंत्राले के प्रवक्ता अनुराक श्रिवास्तर ने खा है कि हमने ब्रिटेन से अनुरोध किया है कि यदि विजय मालिया की ओर से अनुरोध किया जाता है तो उसकी शरन पर विचार ना करे क्यूंकि भारत में उसकी वज़े से बहुत ज्यादा परिशानी हुई है भारत मालिया के जल से जल प्रतियर्पन के लिए लगातार UK के संपर्क में है आपको बता दे विजय मालिया ने अपने प्रतियर्पन से संबंधित याचिका ब्रिटेन के उचितम नयायाले में दायर की है जिसमें कोट ने खारिज कर दिया था वहीं ब्रिटेन के ग्रिह सर्चिफ का यह कहना है कि वह जितनी जल्दी प्रतियर्पिन की प्रक्रिया को आगे बढ़ाती है उसे जल्दी काम करना चाहिए विदेशी महिला को अब अपने देश से ज्यादा भारत से हो गया है लगाव COVID-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण जहां केंदर सरकार ने एक तरफ बंद का एलाम जारी क्या था वहीं जो लोग जहां थे वहीं पर फस गये थे हाला कि अब सरकार ने बंदे में छूट देने देते हुए विमान सेवा के साथ सा ट्रेनों के परचालन की अनुमती भी दे दी है हाला कि अब सर्फ घरेलू विमानों के परचालन की अनुमती दी गई थी वहीं इसी बीच बंद की वज़े से पिष्टर दो महीये से भोपाल में एक विदेशी महिला फसी हुई थी खबरों की माने तो यह महिला पोलांट की रहने वाली है खबरों की अनुसार पोलांट निवासी, डोरोटा, मारिया, सिंग रॉली के रहने वाले संगीतकार विवेक सिंग रावत से शादी करने मार्च में भोपाल आई थी मगर उनके मन में भारत की छवी बेहदी खराब थी, खासतोर पर उन्होंने भारत के पुलिस कर्मियों के बारे में बहुत सारी बाते सुन रखी थी, लेकिन भोपाल आने के बाद उन्हें यहां पुलिस की मदद मिली, तो उनकी सोच पूरी तरीके से बदल गई, बीते दिन परीजों के लिए महिला ने रात भर चलाया आटो, यह वाक्या मनिपूर का है, मनिपूर के एक महिला आटो ड्राइवर ने बीते दिन रिकावरी महिला को उसके घर तक पहुचाने के लिए 144 किलोमेटर का सफर आटो में ही तैय किया, लाइवी ओईनम नामक महिला आटो ड् नाम भे दिया है, जिसकी जानकारी उन्होंने खुद अपने ट्विटर हांडल से साजा की है, जिसके तहत उन्होंने लिखाया है कि मुझे पेंगई की आटो ड्राइवर को इनाम के तौर पर एक लाग दस जार देते वे गर्फ महसूस हो रहा है, जिन्होंने परिशानी उ लागू होने के बाद फसे मजदूरों को श्रमिक ट्रेन के अलावा दूसरे माध्यम से भी उनके घर भेजा जाना शुरू कर दिया गया था, हाला कि लोगों को उनके गंतव्य तक पहुचानी के लिए भारी संख्या में ट्रेन चलाई जा रही थी, मगर वापसी में कई ट खाली देखी गई है, इसी वीच गोरगधाम एक्सप्रेस की बात करें तो सेकेंड एसी में पूरे सब्ता 500-600 से अधिक सीट खाली देखने को मिले थी, इसी तरह कुशिनगर में मुंबई जाने वाली स्पेशल ट्रेन में 300 से ज्यादा खाली सीटे देखने को मिले थी, गो लगातार छटे दिन में महगा हुआ, पेट्रोल डीजल, COVID-19 की वज़े से बंद के बीच अन्लॉक वन लागू कर दिया गया था, जिसकी बात बीते पास जुनों से लगातार पेट्रोल डीजल के दाम में बढ़होतरी देखने को मिल रही है, मही लगातार छटे दिन में प राज़ाने दिलनी में पेट्रोल की कीमत में 0.57 रुपे की बढ़होतरी के साथ 74.57 रुपे प्रती लीटर पेट्रोल मिल रहा है, मही डीजल 72.8 रुपे प्रती लीटर मिल रहा है, खबरों की माने तो अंतराजश्वे बाजार में कच्छोय तेल की कीमत दो दशक के निच जनीती भी शुरू हो गई है। वैसे के वैसे ही खड़े हैं। स्थानों को NIRF की रैंकिंग में जगह मिली है। जिसकी जानकारी केंद्रे मानफ संसाधन विकास मंत्राले के तरफ से National Institutional Framework रैंकिंग की सूची जारी कर दी गई है। जिसमें दिल्ली के सिक्षन संस्थानों ने अच्छा स्थान प्राप्त किया है। माहि इस साथ जान विश्वेद्याले और जामिया मिलिया इसलामिया के सिक्षको वच्छात्रों के लिए खुश खबरी है। रिपोर्ट में विश्वध्याले की श्रेणी में इस साल जन्यू को दूसरी रांक में लिए तो वहीं जामिया को दसवा सान प्राप्थ हुआ है मैं डियू इग्यारव इस्थान पर है तो इसके साथ ही जन्यू ने पिश्टे चार वर्षों में M.H.R.D. की N.I.R.F. रांकिंगी विश्वध्याले की श्रेणिंग में सर्विश्ष केंद्रे विश्वध्याले की जगह बनाने में कामियाबी प्राप्त की है भारत चीन के रिष्टे में आईदर आर कोवर्ट-19 के बढ़ते माहौल के बीच भारत और चीन के रिष्टे 12 में भी भारत चीन की व्यापार में 10.5 फीसदी की गिरावट देखने को मिले थी वहीं आपको बता दे वितवर्ष शुरू होने के बाद भारत चीन के व्यापार में तीन वर्षों में 2 फीसदी की बढ़होतरी की गई थी यानि की एक साल के भी तरही दोनों के बीच में सामाने हो गया था जिसके बाद इस साल एक बार फिर से चीनी सामानों की बिक्री में गिरावट होने की संभावना जताई जा रही है अधिकारियों के माने तो भारत चीन व्यापार में साथ साल में सबसे बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी COVID-19 के महाल के बीच तीसरा कार खाना लगाने की तैयारी में जुटी जापानी कमपनी भारत में COVID-19 के मामली लगातार बढ़ते जारे हैं मगर अर्थ विवस्ता को बापत से पट्री पलाने की जरूरत को देखते वे हर और से कोशिश की जारी है पूरी दुनिया भर में COVID-19 के मामले ज्याता तर फैलते जारे हैं देशों की कमपनी भारत के प्रती भरोसा जोताना शुरू कर रही है जापान की एर कंडिशनिंग कमपनी डाइकन ने COVID-19 के हालात के बावजूद भारत में अपने निवेश योजना को आगे बढ़ाते वे यहां तीस्टा सबसे बड़ा कारोबार लगाने का फैसला किया है कमपनी के एक शीष अधिकारी ने गुरुवार को कहा है कि स्थानी अस्तर पर उत्पादन बढ़ने के लिए कमपनी भारत में तीस्टा कारखाना लगाने जा रही है BCCI अध्यक्ष सौरभ गांगुली ने IPL के आयोजन को लेकर दिये संकेत BCCI अध्यक्ष सौरभ गांगुली ने IPL का आयोजन को लेकर एहम संकेत दिये हैं जुसके तहत उन्होंने कहा कि IPL का आयोजन इस साल के अंत तक करवाय जा सकता है पिश्रतीन महीने में पहली बार सौरभ गांगुली के बयान से एक सकरात्मक परिणाप नजर आया है पीडिया हाउस को दिये गे एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा कि BCCI IPL के सभी स्टेक होलडर से बाचीत कर रही है IPL के होलडर्स के सभी फ्रेंचाइजिस, टेलीकास्ट, राइट्स, होलडर्स और स्पोंसर्स प्रमुक है उन्होंने यह भी बताया कि अगर बंद स्टेडियम में IPL मैचों का आयोजन कराना पड़ा तो उसे भी परहेस नहीं किया जाएगा जिसे की एक बार फिर से IPL के आयोजन की उमीद जा गई है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे, IPL का आयोजन मार्च के आखरी सब्ता में शुरू होने वारा था मैं नहीं बता सकता कि कब तक खेलूँगा लेकिन अपने खेल का पूरा मजा ले रहा हूँ और अभी कहीं नहीं जा रहा, मैंने अपनी पत्मी से भी कोजनों पहले इस मुद्धे पर बात चीट की थी साहो के डारेक्टर सुजीत की हुई साहो फिल्म के डारेक्टर सुजीत की सगाई हो गई है जुसके तस्वीर सोशल मीडिया पर काफीते जीजे ट्रेंड कर रही है उन्होंने देंटिस्ट प्रवालिका से 10 जून को हैदराबाद में सगाई की है इस मौके पर COVID-19 की वज़े से सिर्फ करीबी लोग मौजुद दिखाई दी है हाला कि सगाई की चर्चा में आने के बाद लगातार सुजीत और प्रवालिका सुर्ख्यों में बने हुए है आपको बता दे दोनोंने अपनी सगाई पारम पर परिधान के साथ की है महीं सोशल मीडिया पर तेजी से फैलरी तस्फीरों में सुजीत सफेद रंग की शेरवानी पहने वे हैं तो महीं प्रवालिका हरे और जामुनी रंग की साड़ी में दिखाई दे रही है वहीं सगाई की फोटो से मीडिया के दोरान उन्होंने साफ कहा है कि केंदर सरकार की तरफ से जारी केगर गाइडलाइन के तहथ ही सगाई का आईजन करवाए गया था तो चलिए बढ़ते आज के सवाल के और आज का सवाल को छिस प्रकार है आपके रुसार COVID-19 के लगातार बढ़ते मामलों को देखते वे क्या लॉकडाउन को फिर से लागू करना चाहिए या नहीं अपने जवाब हमें कमेंट करके ज़रूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुरे रहने के लिए हमारी यूटिब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले धन्यवाद